तो इस वक्त बड़ी खबर आ रही है चुनाव आयोग से। चुनाव आयोग ने राष्ट्रपति चुनावों को लेकर तारीखों का ऐलान कर दिया है। 15 जून को अधिसूचना जारी होगी। 29 जून तक नामांकन करना होगा और 29 जून को ही नामांकन की आखिरी तारीख है। 18 जुलाई को होगा राष्ट्रपति का चुनाव, 21 जुलाई को वोटों की गिनती होगी। चुनाव आयोग ने ये जानकारी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दी है। 16वें राष्ट्रपति के लिए होगा चुनाव और मौजूदा राष्ट्रपति ramnath kovind का कार्यकाल 24 जुलाई को खत्म हो रहा है। राज्यसभा और लोकसभा सांसद करेंगे मतदान। वोटिंग के लिए राज्यसभा के 233 सांसद वोट डालेंगे, जबकि लोकसभा के 543 सांसद वोट देंगे। राज्यसभा, विधानसभा और यहां पर राज्यसभा के साथ साथ लोकसभा और विधानसभा के सदस्यों को भी वोटिंग का अधिकार होगा। कुल 4,00,908 वोटर्स जो हैं वो वोट देंगे और वोट देने के लिए 1, 2, 3 लिखकर अपनी पसंद बतानी होगी। पहली पसंद ना बताने पर वोट रद्द हो जाएगा। तो जिसका सभी को इंतजार था वो इंतजार खत्म हो गया और 21 जुलाई को देश को नए राष्ट्रपति मिलने वाले हैं।